नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs Program में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। तो सबसे पहले मैं आपको याद दिला दूं कि पाषाण काल में मैं 1 से लेकर 7 अगस्त तक का जो current affairs है 2022 का, उसको क्या करा दिया था, कंप्लीट करा दिया था। इस वीडियो के माध्यम से 8 से लेकर 31 अगस्त तक का जो भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम इंपॉर्टेंट current affairs है उसका एनालिसिस हम लोग कर लेने वाले हैं, तो टेंशन लो मत। अगस्त का current affairs जो है इस वीडियो में हो जाएगा ख़त्म। अब कुछ लोग के मन में आ रहा होगा कि सर ये तो आज जो डेट है वो है क्या, लगभग 11 सितंबर के आसपास, तो सितंबर का जो current affairs है उसका क्या? तो देखिएगा, मैं हमेशा से कोशिश करता रहा हूँ कि मैं आप लोगों के लिए current affairs को क्या बनाऊँ, वीकली बनाऊँ। हालांकि यार कभी-कभी समस्या आ जाती है, आप लोग समझ सकते हैं, तो मैं नहीं बना पाया, इसके लिए पहले तो सॉरी। लेकिन मैं हमेशा कोशिश कर रहा हूं कि मैं वीकली बनाऊं, तो जो नेक्स्ट वीक का current affairs आएगा उसमें एक साथ मैं 15 सितंबर तक का current affairs दे दूंगा और उसके बाद कोशिश करूंगा कि वीकली जो है current affairs वो चलता रहे। और आप सभी के लिए current affairs का एक ग्रैंड चीज़ जो है उसको मैं अनाउंस करने वाला बहुत जल्द, जिससे आपको एग्जाम में मिलने वाला है बहुत ही ज़बरदस्त तरीके का हेल्प। ठीक है, तो वो मैं करूंगा, लेकिन उसके लिए क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा आप लोगों को करना पड़ेगा इंतज़ार। और टाइम को वेस्ट ना करते हुए अपन क्या करते हैं ना, सीधा निकल जाते हैं खाली ब्लैंक स्लाइड पे। चलिए अब एक छोटा सा स्टोरी है उसको सुनाता हूँ मैं, और उससे एक साहित्यकार जो है अपने को मिल जाएंगे। तो बेसिकली क्या है समझना अच्छे से। आर्मी जानते हो ना, आर्मी में एक जन आदमी है, और वो जो आदमी है ना वो जनरल, इंग्लिश में जनरल बोलते हैं ना, उस रैंक पर है। तो जनरल रैंक पर है वो, ठीक बात है, मतलब आदमी तो एकदम दबंग होना चाहिए, लेकिन वो आदमी कैसा है, लेड़गा है। कैसा है वो आदमी, लेड़गा, नीचे लेड़गा हवेगा, ठीक है। तो जनरल, लेकिन आदमी कैसा है, लेड़गा, ठीक बात है भाई। अब ये जो आदमी है ना, ये क्या है पता है, तो ये खूब ना ऊंच नीच की भावना रखता है। तो आदमी लड़गा है और खूब ऊंच नीच की भावना रखता है, मतलब इसका कर्म जो है वो कैसा है, बेकार है, तभी तो ऊंच नीच का भावना रख रहा है, हाँ कि ना। चलो भाई अब इन सभी को जोड़ देते हैं। तो जनरल से क्या है, जनरल सिंह।
अगला है लेड़गा, खूब से है डॉक्टर खूब चंद बघेल। फिर है ऊंच नीच और फाइनली है करम छड़हा। तो समझिएगा, रचनाकार डॉक्टर खूबचंद बघेल, इनकी रचनाएं तो पहली जनरैल सिंह, हम्म, दूसरी लेड़गा, तीसरी क्या है ऊंच नीच, और चौथी क्या है करम छड़हा। क्लियर है? तो I hope आप लोग को बहुत इजीली याद हो जाएगा। मैंने आप लोग को क्या बताया था, तो मैंने आपको बताया बहुत इजी तरीके से कि एक जन आर्मी में आदमी है, रैंक क्या है उसका जनरल का, लेकिन आदमी लेड़गा है, एकदम नीचट लेड़गा, और वो आदमी जो है ना उसके मन में खूब ऊंच नीच का भावना भरा है। क्यों? क्योंकि इसका करम वरम सब क्या है, बहुत खराब। तो खूब से डॉक्टर खूबचंद बघेल ये क्या हो गए, रचनाकार हो गए, ठीक है, या कह दूं साहित्यकार हो गए। और रचनाएं इनकी क्या क्या हैं, तो जनरल सिंह, लड़का, ऊंच नीच और करम छड़ा। क्लियर? अच्छा, एक चीज़ ना मैं आप लोग से कुछ बात करना चाहता हूँ, मैंने कुछ कमेंट्स में भी देखा, बड़ा मेरे को आश्चर्य हुआ। कुछ लोग ऐसा सोच रहे हैं कि नया डिस्ट्रिक्ट बन गया है तो क्या बुक में नया डिस्ट्रिक्ट मिल जाएगा, नया डिस्ट्रिक्ट कैसे पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे। अरे भैया थोड़ा कॉमन सेंस को लगा लो अच्छे से। एक चीज़ मेरे को बताओ, सरकार ने नया जिला बनाया है क्या? हर चीज़ का रैंकिंग नया जिला के हिसाब से दे दिया है क्या? नहीं दिया है। सब अगले साल के एडमिनिस्ट्रेटिव रिपोर्ट में आएगा। समझ में आया कि नहीं आया? इकोनॉमिक सर्वे बदल देगी क्या सरकार अभी कि नया जिला बन गया? अरे नहीं, फलाना कहा थे बदले लगी भैया, नया जिला बना पड़े हन, वो पूछा थे पुस्तक में डाले हो कि नहीं, अब डाले लगी। तो एक चीज़ को कॉमन सेंस को लगा लो, अभी नया जिला जो है ना अत्याधिक से अत्याधिक प्रशासनिक दृष्टिकोण से और पर्यटन के दृष्टिकोण से बस पढ़ लो कि कौन सा जिला है, कौन सा तहसील है, कौन सा विकासखंड है, किसको टच करता है, किसको नहीं करता, क्या जिला मुख्यालय है, कौन सा हाईवे निकलता है, और पर्यटन में वहाँ कौन सा मंदिर देवालय है, कौन सी नदियाँ निकलती है, कौन सा जलप्रपात है, कोई पहाड़ है क्या या कोई इंपॉर्टेंट लोकेशन है क्या। इतनी सारी चीज़ें अभी रेडी कर लो। किसी भी प्रकार का कोई भी रैंकिंग अगले फाइनेंशियल ईयर तक नए जिलों में ऑफिशियली सरकार जारी करने वाली नहीं है। तो ज़बरदस्ती नया पुस्तक, नया पुस्तक में नया जिला का नया, तो भैया नया जिला का मतलब क्या, क्या मिल जाएगा नया जिला में बताओ मेरे को, किस चीज़ का रैंकिंग मिल जाएगा? मिले किसी चीज़ का? जनसंख्या का रैंकिंग कर लोगे क्या? जनसंख्या लिखा बस हुआ है कितनी जनसंख्या है उसका करके कर लो उसका रैंकिंग खुद से।
और हर चीज़ का फिर रैंकिंग निकालना पड़ेगा ना, कृषि उत्पादन में निकल जाएगा क्या रैंकिंग, कि खनिज में निकाल लोगे रैंकिंग, तो वो पॉसिबल नहीं है। मत भागो उसके पीछे, ज़बरदस्ती टाइम को वेस्ट मत करो। कम से कम प्रशासनिक दृष्टिकोण से, पर्यटन के दृष्टिकोण से पहले रेडी करो। और मैं खुद भी क्या करूँगा, जैसे ही मेरे को थोड़ा सा समय फ्री मिलेगा, मैं आप लोग के लिए ना जो नए डिस्ट्रिक्ट है, पाँच नए बने हैं ना, पाँचों डिस्ट्रिक्ट का एक एक आधा आधा घंटा का वीडियो डाल दूंगा, जिसमें प्रशासन और उनका जो क्या कहना चाहिए पर्यटन है, टूरिज्म है, उसको मैं कवर कर दूंगा, चिंता मत करो। और एक मेरी तरफ से और भी कमिटमेंट था, कौन सा, बीच में जून मंथ का मेरे से छूट गया था, तो एक दो जन तो पूछ रहे थे सर बता दो करोगे कि नहीं, जैसे मेरे थपड़ा मार देंगे बाद में, नहीं करूँगा बोलूँगा तो, तो भाई आप ही लोग के लिए हूँ यार, बना रहा हूँ, बनाऊँगा। तो जून वाला जो है वो भी आप लोग को मिलेगा current affairs, लेकिन जून उनके चक्कर में मत पड़ो। मैं जो घोषणा करने वाला हूँ ना वो आपके लिए इतना शानदार है कि उसमें क्या जून और क्या जुलाई और क्या अगस्त, आप लोग का पूरा साल भर का current affairs जो है ना वो हो जाने वाला है एकदम रेडी एग्जाम के लिए। तो ऐसा कुछ मैं स्पेशल करने वाला हूँ, क्लियर है ये? चलिए अब आ जाते हैं सीधा current affairs पर। पहला जो है वो क्या है, तो देखिएगा मैंने थोड़ा सा एनालिसिस किया तो आज जितने भी पता नहीं टॉपिक्स निकले हैं ना उसमें फैक्चुअल ही बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो मैं बताऊंगा हालांकि मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है, बट फिर भी चलिए। पहला क्या है, नीति आयोग जो है इसकी बैठक हुई, मीटिंग हुई, और इसमें गोधन न्याय योजना जो है हमारे राज्य की, उसके बारे में कुछ कहा गया। तो थोड़ा सा समझने का क्या करते हैं अपन, प्रयास करते हैं। हाँ, तो नीति आयोग जो है उसका जो गवर्निंग काउंसिल है इसको क्या बोलते हैं, शासी परिषद। इसका सातवां बैठक हुआ, सेवेंथ मीटिंग कब हुआ है, तो सेवेंथ ऑफ अगस्त 2022 को हुआ। स्थान क्या था, तो न्यू दिल्ली में हुआ है, ठीक बात है ये। अध्यक्षता मतलब प्रेसिडेंटशिप या चेयरपर्सन कौन थे इसके, तो मुख्यमंत्री जी। अभी कौन है मुख्यमंत्री, सॉरी प्रधानमंत्री जी। कौन है प्रधानमंत्री, बताने की जरूरत है क्या, तो नरेंद्र मोदी जी हैं यार, भारत के प्रधानमंत्री। मैं भी देखो मुख्यमंत्री बोल रहा था, माफ़ कर दो, माफ़ कर दो, हैं। चलो अब शामिल, तो बेसिकली क्या है, ये जो मीटिंग हुई ना उसमें सभी राज्यों के मुख्यमंत्री थे और राज्यपाल क्या थे, शामिल थे। अब बेसिकली हुआ क्या, हमारी जो योजना है गोधन न्याय योजना, क्लियर है कि नहीं, तो गोधन न्याय योजना जो है इसकी तारीफ की प्रधानमंत्री जी ने और क्या कहा, गोबर से तैयार जो वर्मी कंपोस्ट है वो खेतों में उत्पादकता मतलब प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने में क्या है, सहायक है, हेल्पफुल है। तो प्रोडक्टिविटी जो है उसको बढ़ाने में कैसा है, सहायक है, हेल्पफुल है। और ये किसानों के हित में बहुत अच्छी योजना है, मतलब कैसा है, एकदम प्रो फार्मर है ये योजना। क्लियर है कि नहीं?
तो इस योजना के बारे में तो बहुत बार current affairs में अपन देख चुके हैं, थोड़ा सा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से डिकोड करने की कोशिश करते हैं क्या क्या आ सकता है। सबसे पहले नीति आयोग की ये बैठक थी ना, इसका नंबर पूछ सकता है, कौन से नंबर की बैठक थी, कब हुई, कहाँ हुई, अध्यक्षता किसने की। क्लियर है ये इतना क्वेश्चन। फिर छत्तीसगढ़ की किस योजना की तारीफ हुआ है, गोधन न्याय। अब गोधन न्याय योजना जो है इसको अपने आप में आप 30 वर्ड्स, 60 वर्ड्स, इवन 175 शब्द में ऐसे के लिए भी तैयार रखिए, क्योंकि गोधन न्याय योजना इतने जगहों पर चर्चा में रही है ना कि बेसिकली इसमें से क्वेश्चन आने का चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। क्लियर है ये तो 30 वर्ड्स, 60 वर्ड्स, इवन एक ठो ऐसे भी इसके ऊपर रेडी कर लीजिए। गोधन न्याय न्याय योजना जो है इसकी शुरुआत के ऊपर ऑलरेडी प्री में क्वेश्चन आ ही चुका है कि कब शुरुआत हुआ था करके, डेट नहीं दिया था, तिथि दे दिया था। क्लियर है, तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए भी आप तैयार रहेंगे मानसिक रूप से। चलिए हम नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या है, तो भारत स्काउट एंड गाइड्स जो है इसका जो स्टेट काउंसिल है, राज्य परिषद, उसकी बैठक हुई है। टॉपिक एकदम ज़्यादा प्री ओरिएंटेड है, आपको पूछेगा कि बैठक कब हुई है, तो डेट याद रखना है 28 अगस्त 2022। अगला प्रश्न हो सकता है कि कहाँ हुई है, तो लोकेशन, जगह क्या है, Raipur. अब इसकी अध्यक्षता किसने की, चेयरपर्सन या प्रेसिडेंट कौन थे इस मीट के, तो डॉक्टर प्रेम साय सिंह टेकाम। तो ये छत्तीसगढ़ में स्कूल एजुकेशन मिनिस्टर हैं, स्कूल शिक्षा मंत्री हैं। क्लियर है कि नहीं? तो टॉपिक कैसा है, थोड़ा सा प्री ओरिएंटेड। क्या पूछ सकता है, बैठक कब हुई है, कहाँ हुई है, अध्यक्षता किसने की है। तो ये तीन क्वेश्चंस जो है इसको आप इस स्लाइड से कर सकते हैं रेडी। अब अगला जो टॉपिक है उस पर आ जाते हैं, सर्व आदिवासी समाज कार्यक्रम। तो आपको पता होना चाहिए कि विश्व आदिवासी दिवस, ठीक है, world's indigenous <clears throat> world indigenous people day जो है ये 9 अगस्त 2022 को क्या है, मनाया गया। क्लियर है। अब इसी अवसर पर ये सर्व आदिवासी समाज का कार्यक्रम हुआ। अब कहाँ पर हुआ भाई, तो फिर से हुआ Raipur में। और आप लोग को पता है Raipur में एक ऑडिटोरियम है, डीडीयू दीनदयाल उपाध्याय ऑडिटोरियम। तो आप लोग एनआईटी जानते हो ना, उसी के सामने में तो है, एनआईटी के सामने। क्लियर है। अब आदिवासी समाज जो है, सर्व आदिवासी समाज, इनके अध्यक्ष कौन है, तो डॉक्टर, सॉरी डॉक्टर बोल दिया गलती से, श्री भरत सिंह जी। समझ में आया? तो सर्व आदिवासी समाज के अध्यक्ष कौन है, तो श्री भरत सिंह जी। और इसमें शामिल कौन हुए थे, तो माननीय भूपेश बघेल जी, जो कि हमारे राज्य के क्या हैं, सीएम हैं, इसमें हुए थे शामिल। इंपॉर्टेंस जो है इस टॉपिक का बहुत, मतलब मीडियम लेवल का, बहुत हाई लेवल का इंपॉर्टेंस नहीं है इसका। खासकर प्री में देखोगे ना तो पूछ सकता है कि ये विश्व आदिवासी दिवस कब, या ज़्यादा से ज़्यादा पूछ सकता है कि सर्व आदिवासी समाज कार्यक्रम जो है वो इसका आयोजन कब हुआ था। बहुत डिटेल में पूछ लिया तो कहाँ हुआ था, Raipur. इन दोनों क्वेश्चंस को आप क्या कर सकते हैं, इस टॉपिक से कर सकते हैं प्रिपेयर। चलिए अगले टॉपिक पर आते हैं, ट्वेंटी सेकेंड वसुंधरा सम्मान। अब सम्मान वगैरह जो है ये सीधा प्री का टॉपिक बनता है और प्री में डायरेक्टली क्या करता है तो सम्मान जो है उसको सीधा सीधा पूछ लेता है। तो 14 अगस्त 2022 का डेट था। सम्मानित किए गए हैं एक साहित्यकार और पत्रकार, तो साहित्यकार भी हैं और जर्नलिस्ट भी है, पत्रकार, नाम क्या है, श्री लीलाधर मंडलोई जी। क्लियर है। तो इस बार का वसुंधरा सम्मान जो है तो आपसे पूछ सकता है ट्वेंटी सेकेंड वसुंधरा सम्मान किनको मिला है, तो लीलाधर मंडलोई जी को मिला है, जो कि क्या है, साहित्यकार हैं, पत्रकार है। कब दिया गया, तो 14 अगस्त 2022। अगला क्वेश्चन बन सकता है कि ये जो पुरस्कार है ना, ये किनकी स्मृति में दिया जाता है, तो या किनके मेमोरी में दिया जाता है, तो स्वर्गीय देवी प्रसाद चौबे जी, इनकी मेमोरी, इनकी स्मृति में दिया जाता है। तो चौबे जी जो हैं इनकी फोर्टी सिक्स्थ क्या थी, पुण्यतिथि थी। क्लियर है। तो संस्कृति विभाग है छत्तीसगढ़ शासन का, लोक जागरण मासिक पत्रिका कृति वसुंधरा और चतुर्भुज मेमोरियल फाउंडेशन द्वारा क्या किया गया है, संयुक्त रूप से इसका आयोजन किया गया। तो आयोजन किसने किया, ये क्वेश्चन तो थोड़ा सा कम इंपॉर्टेंट हो जाता है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, तो ट्वेंटी सेकेंड वसुंधरा सम्मान जो है किसे मिला, तो श्री लीलाधर मंडलोई जी को मिला है। किसकी स्मृति में दिया जाता है, तो स्वर्गीय देवी प्रसाद चौबे जी की स्मृति में। तो ये दो क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्री पॉइंट ऑफ व्यू से। तो मैंने बोला ना कि अपन जब मैं एनालिसिस कर रहा था और मैंने देखा तो मतलब काफ़ी कुछ मेरे को ऐसा लगा कि बहुत सारे जो टॉपिक्स हैं ना वो कैसे हैं, तो प्री ओरिएंटेड है, ठीक है, एकदम फैक्चुअल फैक्चुअल टाइप के। चलिए अब आगे देख लेते हैं। तो एक ऐतिहासिक अंतरराष्ट्रीय मुक्केबाजी का मुकाबला हुआ था, द जंगल रंबल, ये तो आप लोग देखे ही होंगे। कहाँ पर, तो राजधानी Raipur में। तो हम लोग के यहाँ पर एक तो इंडोर स्टेडियम है Raipur में, पता होगा आपको, जिसका नाम क्या है, बलबीर सिंह जुनेजा इंडोर स्टेडियम। तो ये जो बलबीर सिंह जुनेजा इंडोर स्टेडियम है वहाँ पर जंगल रंबल का मुकाबला हुआ, जिसमें इंडिया में एक जन पेशेवर मुक्केबाज है, नाम क्या है, विजेंदर सिंह, और घाना के एलियासु सुले, इनके बीच मुकाबला हुआ और विनर कौन रहे, तो विजेंदर सिंह। तो ये भी एक तरीके से देखा जाए तो प्री के हिसाब से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पूछ सकता है जंबल रंबल कहाँ पर हुआ है, तो Raipur में। स्टेडियम पूछेगा तो बलबीर सिंह जुनेजा इंडोर स्टेडियम में हुआ। किसके किसके बीच, तो विजेंदर सिंह और एलियासु सुले। विनर कौन थे, जीते कौन, तो विजेंदर सिंह। क्लियर है ये बात। तो इस प्रकार से क्वेश्चन जो है इस टॉपिक से बन सकता है। वंस अगेन प्री टाइप का ज़्यादा है।
अब यहां से थोड़ा सा क्या हो जाता है, समझने की बात आ जाती है। तो बेसिकली छत्तीसगढ़ में खुलेंगे स्वामी आत्मानंद इंग्लिश मीडियम आदर्श महाविद्यालय। तो आप लोगों को पता होगा कि हमारे यहाँ पर लगभग 247 आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूल्स हैं। तो बेसिकली क्या है, सरकार छत्तीसगढ़ में खासकर इंग्लिश लैंग्वेज में एजुकेशन जो है उसमें व्यापक सुधार ला रही है भविष्य को देखते हुए। क्लियर है? तो इसी में स्कूल लेवल पर इंग्लिश मीडियम स्कूल खोले गए हैं। और अब क्या किया जा रहा है, ट्वेल्थ के बाद बच्चों को इंग्लिश में या इंग्लिश लैंग्वेज में या इंग्लिश मीडियम में कॉलेज करने के लिए बाहर ना जाना पड़े, इसीलिए क्या किए जा रहे हैं, तो महाविद्यालय या कॉलेजेस खोले जाएंगे। समझ में आया? तो बेसिकली क्या है कि फर्स्ट फेज में, प्रथम चरण में जो नया जून 2023 से नया सेशन चालू होगा, उसमें राज्य के जो प्रमुख शहर हैं उनमें कम से कम 10 इंग्लिश मीडियम महाविद्यालय या कॉलेज जो है उसे खोले जाएंगे। और सरकार प्लान कर रही है कि आने वाले 3 साल में लगभग जितने जिला हैं उनके मुख्यालय में इंग्लिश मीडियम कॉलेज खोले जाएं। तो एज ऑन डेट 33 हो गए हैं छत्तीसगढ़ में जिले, तो 33 क्या खोले जाएंगे, इंग्लिश मीडियम कॉलेजेस खोले जाएंगे 3 साल के अंदर। अब देखिए, अब सीधा-सीधा प्री में कहोगे तो प्री में क्या आ सकता है, तो वर्तमान संख्या पूछ सकता है, ये स्कूल्स की संख्या है। समझ में आया कि नहीं, आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूल की। कॉलेजेस में पूछ सकता है कि किस सेशन से चालू होगा, तो सेशन जो है वो है जून 2023। ये पूछ सकता है कि कितने, तो कम से कम 10, और 3 साल बाद कितने, तो सभी जिला मुख्यालय। या क्या करेगा और डिटेल करने के लिए ना, एक क्वेश्चन दे देगा जिसमें दे देगा 4-5 स्टेटमेंट, बोलेगा बताइए इसमें कौन सा सही है कौन सा गलत है। स्कूल की संख्या दे देगा, कॉलेज कब खुलेगा, प्रथम चरण में कितना खुलेगा, 3 साल बाद कितना, बोलेगा 4 स्टेटमेंट है, बताइए कौन सा सही है कौन सा गलत है। अच्छा, अब ये जो टॉपिक है ये मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर एजुकेशन के संबंधित कोई भी एज-, अ, ऐसे आ जाता है, तो एजुकेशन से संबंधित अगर कोई भी ऐसे आया तो उस ऐसे में आप क्या कर सकते हैं, इसे यूज़ कर सकते हैं कि गवर्नमेंट जो है एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए क्या कर रही है करके। इसके अलावा पेपर नंबर 5 जो है, पेपर नंबर 5 में छत्तीसगढ़ का इकोनॉमी वाला जो सेक्शन है ना, वहाँ से भी आपको स्वामी आत्मानंद स्कूल जो है इसके ऊपर क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जा सकता है 30 वर्ड्स में या 60 वर्ड्स में। क्लियर है? तो इस टॉपिक को ध्यान में रखेंगे। अब आ जाते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे। अब नेक्स्ट टॉपिक क्या है, कृष्ण कुंज। देखिए कृष्ण कुंज जो है इसके बारे में ऑलरेडी मैं बता चुका हूं आप लोग को। आ, पुराने जो current affairs है उसमें अपन डिटेल में कवर कर चुके थे। ध्यान क्या रखना है, इंपॉर्टेंट चीज़ कि भूपेश बघेल जी जो कि मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने ये जो कृष्ण कुंज है इसका लोकार्पण कहाँ पर किया है, मतलब इसको इनॉग्रेट कहाँ पर किया है, तो Raipur का जो तेली बांधा है यहाँ पर किया है। समझ में आया कि नहीं आया? तेली बांधा Raipur में किया है कृष्ण कुंज। थोड़ा सा मैं आप लोग को हल्का सा आ, इसका एक ब्रीफ इंफॉर्मेशन जो है वापस से दे देता हूँ। अब श्री कृष्ण के जन्मोत्सव के अवसर पर किया है, मतलब श्री कृष्ण का, का क्या है, जन्म। तो जन्म कब हुआ है भाई, आप लोग को पता ही है, कृष्ण जन्म अष्टमी बोलते हैं, मतलब होगा क्या, अष्टमी, हाँ कि ना। अब अष्टमी हुई, अब कौन से महीने का अष्टमी है भैया, तो भादो मास का। और भादो मास में कौन से पक्ष का, कृष्ण पक्ष का। तो भादो मास में कृष्ण पक्ष का अष्टमी जो है उसी को कहते हैं क्या अपन, कृष्ण जन्माष्टमी। और उसी दिन मुख्यमंत्री जी ने क्या किया है, तो उन्होंने Raipur में जो तेली बांधा है वहां पर कृष्ण कुंज का लोकार्पण किया। क्लियर है। अभी हमारा जो राज्य है छत्तीसगढ़, इसमें 162 जो चयनित स्थान है या सिलेक्टेड लोकेशंस हैं वहां पर क्या किया जाएगा, ये जो कृष्ण कुंज है इसको विकसित किया जाएगा। क्लियर है ये। तो इसमें क्या किया जाता है, बेसिकली ऐसे पेड़ जो कि हमारे लिए सांस्कृतिक महत्व रखते हैं, धार्मिक महत्व रखते हैं और जीवन के लिए उपयोगी हैं। तो जैसे रिलीजियस महत्व वाला क्या पेड़ है, पीपल। सांस्कृतिक दृष्टिकोण से कहोगे तो भी पीपल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, जीवन के उपयोगी कहोगे तो नीम हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो बेसिकली क्या है ना, शहर में जब बहुत खतरनाक तरीके से डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, पेड़ कट रहे हैं, तो धीरे धीरे लोग जो हैं वो इन पेड़ों का महत्व भूल जाएंगे, आने वाली जनरेशन्स। तो ये जो योजना है ना सिर्फ इससे हमारे राज्य में ग्रीनरी बढ़ेगी, हरियाली बढ़ेगी, बल्कि आने वाले जो जनरेशन्स हैं उसको हम ये जो पुराने पेड़ हैं इनका महत्व जो है वो क्या कर सकेंगे, बता सकेंगे। समझ में आया कि नहीं आया? तो प्रदेश के समस्त जो नगरीय निकाय हैं, ठीक है, वहां पर कम से कम एक एकड़ की जो भूमि है उसमें कृष्ण कुंज को क्या किया जाएगा, विकसित किया जाएगा। उद्देश्य क्या है तो बता ही चुका हूं, धार्मिक, सांस्कृतिक और पर्यावरण, पर्यावरण के लिए जो महत्वपूर्ण वृक्ष हैं उनको लगाया जाएगा, उनका इस प्रकार से संरक्षण होगा और आने वाली जो पीढ़ी है उनको इनके महत्व के बारे में क्या होगी, जानकारी होगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। प्री में क्या क्या पूछ सकता है भाई? प्री में पूछेगा कब शुरू हुआ, तो कृष्ण जन्मोत्सव, ठीक है, तो कृष्ण जन्माष्टमी उस दिन। नेक्स्ट फिर पूछ सकता है कहाँ, तो Raipur तेली बांधा। फिर पूछेगा कितना, तो 162 का चयन हुआ है। कितने एकड़ में, तो एक एकड़ में। कहाँ, तो सभी नगरीय निकाय में। तो ये तो हो गए सारे प्री के क्वेश्चन। मेंस में 30 वर्ड्स में सीधा इस योजना के बारे में, पेपर नंबर 5 का पार्ट 1 जो है छत्तीसगढ़ की इकोनॉमी, उसमें गवर्नमेंट के जितने स्कीम्स हैं, जो सरकार की योजनाएं हैं, सीधा सीधा उन योजनाओं को क्या करता है, पूछ देता है। 30 वर्ड्स या 60 वर्ड्स में बोलता है कि इनके बारे में चलो बताओ करके। तो उस समय आप बताना कब शुरुआत हुआ, योजना का उद्देश्य क्या है, क्लियर है। और इसके बाद इससे संबंधित जो भी डेटा है कि 162 को चयन किया गया है, एक एकड़ का लगाएंगे करके। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। तो छत्तीसगढ़ को मिला पहला अपना स्किन बैंक। ब्लड बैंक को समझ गए होंगे, ब्लड रखते हैं। स्किन बैंक क्या है, तो स्किन रखा जाएगा। एक्चुअली होता क्या है समझिएगा, जो लोग बहुत ज़्यादा सीवियर बर्न से आते हैं, तो जो 80-85% जल चुके होते हैं, समझ में आया, बचने की उम्मीद बहुत कम है, इनके लिए ये जो स्किन बैंक है ना, ये बहुत ही उपयोगी साबित होने वाला है। इसमें होता क्या है, 85% ग्लिसरॉल का जो सोल्यूशन होता है ना, उसमें 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर 5 साल तक के लिए स्किन को स्टोर करके रखा जा सकता है बैंक के तौर पर, इसीलिए इसको क्या कहा गया है, स्किन बैंक। क्लियर है। अब बीएसपी भिलाई स्टील प्लांट जो है उसके जो प्रभारी निदेशक हैं, नाम क्या है, अनिर्बन दासगुप्ता। इन्होंने छत्तीसगढ़ का पहला जो स्किन बैंक है, समझ में आया, उसका उद्घाटन किया। कहाँ पर है, सेक्टर 9 हॉस्पिटल जिसको बोलते हैं ना, पूरा नाम क्या है, जवाहरलाल नेहरू अस्पताल और अनुसंधान केंद्र, Jawaharlal Nehru hospital and research centre, वही सेक्टर 9 अस्पताल। क्लियर है। तो ये बेसिकली बीएसपी जो है उसका मुख्य अस्पताल है, और जिला क्या है, तो Durg है। मैं आपको बता दूं, ये जो स्किन बैंक है ना, ये इंडिया में अपने तरह का कैसा है, पांचवा है। इससे पहले मुंबई, दिल्ली, बैंगलोर और कोची, ये जो 4 जगह है ना, यहाँ पर ऑलरेडी स्किन बैंक है। अब पांचवा स्किन बैंक कहाँ खुला है, छत्तीसगढ़, इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मुंबई, दिल्ली, बैंगलोर, कोची में है, पांचवा कहाँ पर आ गया, छत्तीसगढ़। क्लियर है ये। तो बर्न यूनिट है वहाँ पर, सेक्टर 9 हॉस्पिटल, वहाँ के जो अतिरिक्त सीएमओ हैं, नाम है डॉक्टर उदय कुमार, उन्होंने क्या कहा है कि स्किन ट्रांसप्लांट और प्लास्टिक सर्जरी जो है उसके ज़रिए बहुत जो गंभीर रूप से घायल या झुलसे मरीज हैं उनको क्या किया जाएगा, जीवन दान मिल जाएगा। तो मैं वही बताया था, बेसिकली क्या होगा, 5 साल तक स्किन को वहाँ पर रख सकेंगे। तो कोई ऐसा व्यक्ति जो कि 80-85% जला आया है, उसका स्किन जो है वो क्या किया जा सकेगा, ट्रांसप्लांट किया जा सकेगा, तो उससे उस बेचारे की जान जो है वो क्या होगी, बच जाएगी। क्लियर है ये बात। तो इस चीज़ को क्या करना है, अपन को ध्यान में रखना है। अब अगर क्वेश्चन को देखें तो क्वेश्चन सबसे पहले स्किन क्लिनिक कौन से नंबर का खुला है भारत का पूछ देगा, फिर दे देगा कहाँ है कहाँ नहीं है। नेक्स्ट कौन से हॉस्पिटल में है, कौन से जिले में है, ठीक है। मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से कहेंगे ना तो हेल्थ से संबंधित या हेल्थ सर्विसेज से संबंधित किसी भी प्रकार का अगर कोई ऐसे आ जाए तो आप इस टॉपिक को क्या कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब एक अवार्ड्स है, क्या है भैया, आउटलुक ट्रैवलर अवार्ड 2022, ठीक है। अवार्ड कहाँ मिला है, तो नई दिल्ली में, ठीक। नंबर कौन सा था, नाइनटीन्थ, और अवार्ड कैसा है तो वार्षिक, ईयरली। तो नाइनटीन्थ ईयरली अवार्ड था नई दिल्ली में, क्लियर है। तो ये आउटलुक ग्रुप जो है उसने क्या किया था, इसको ऑर्गेनाइज किया था। अब उसमें जो है एक श्रेणी है आउटलुक ट्रैवलर्स 2022, इसमें छत्तीसगढ़ का जो बस्तर है उसको क्या किया गया है, विशेष जूरी पुरस्कार के साथ एक अवार्ड दिया गया, बेस्ट ऑफ बीट डेस्टिनेशन। क्या अवार्ड दिया गया है, best of beat destination. Clear है। ये अवार्ड कौन दिए हैं, तो केंद्रीय संस्कृति और पर्यटन मंत्री हैं जी किशन रेड्डी, उनकी उपस्थिति में ये जो अवार्ड है आउटलुक ट्रैवलर्स ये दिया गया है। और बता चुका हूं कि ये जो 19वां वर्ष है इन अवार्ड्स का। क्लियर है। रेलेवेंस देखो एग्जाम के हिसाब से तो पूछ सकता है कि best of beat destination award जो है वो किस राज्य, या पूछेगा किस लोकेशन को सीधा, क्लियर है कि नहीं, या डायरेक्ट पूछ सकता है आउटलुक ट्रैवलर्स अवार्ड 2022 किस राज्य को या किस जगह को। तो प्री में ऐसे चार तरीके से क्वेश्चंस जो है वो आप, I am sorry, आपको क्या कर सकता है, घुमा के दे सकता है। चलिए अब नेक्स्ट क्या है, मुख्यमंत्री ने दिया, दिए होगा 1320 मेगावाट, 1320 मेगावाट के नए बिजली संयंत्र लगाने का निर्देश। तो बेसिकली हमारे राज्य में आपको पता होगा कि पिछले कुछ वर्षों में क्या हुआ है, कुछ प्लांट्स थे थर्मल पावर प्लांट्स, उनकी डीकमीशनिंग हो गई है, बंद हो गए हैं वो। अभी अगर बात करोगे तो हमारे यहाँ 2984.7 मेगावाट इतनी विद्युत ऊर्जा जो है इसका क्या होता है, उत्पादन होता है। क्लियर है कि नहीं? अब बेसिकली ये जो क्षमता है, उत्पादन क्षमता, इसको बढ़ाने के लिए मुख्यमंत्री जी ने क्या निर्देश दिया है कि 1320 मेगावाट जो है उसका एक ठो नया प्लांट क्या किया जाए, बनाया जाए। अब ये प्लांट कहाँ बनेगा, तो कोरबा पश्चिम, कोरबा वेस्ट में बनने वाला है ये प्लांट। और यहाँ पर 660 मेगावाट का दो ठो यूनिट लगेगा, कुल हो जाएगा 1320 एमडब्ल्यू। तो जब से हमारा राज्य बना है इतना बड़ी कैपेसिटी का हमारे यहाँ कोई भी विद्युत उत्पादन संयंत्र जो है वो चालू नहीं हुआ है। तो जब ये स्टार्ट हो जाएगा तो बड़ी क्षमता, इतनी बड़ी क्षमता वाला ये राज्य में स्थापित होने वाला राज्य गठन के बाद का पहला विद्युत उत्पादन संयंत्र होगा। क्लियर है ये? कुछ लोग बोलोगे एनटीपीसी, तो एनटीपीसी राज्य सरकार का नहीं है, तो एनटीपीसी को छोड़ सकते हैं। यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ स्टेट गवर्नमेंट के एंटरप्राइज, तो स्टेट गवर्नमेंट का सबसे बड़ा एंटरप्राइज होगा ये अभी तक का राज्य जो गठन है उसके बाद की अगर बात करें। इससे पहले कौन सा था आप लोग ज़रा मेरे को कमेंट करके बताइएगा। अच्छा, अब इसमें कौन सा टेक्निक यूज़ किया जाएगा, तो सुपर क्रिटिकल टेक्निक। देखो वैसे तो सुपर क्रिटिकल जो टेक्निक है बहुत ज़्यादा डिटेल में है, आप लोग सिर्फ इतना याद रखना, सुपर क्रिटिकल टेक्निक में पानी को गर्म करने के लिए कम कोयले का इस्तेमाल होता है। तो साधारण जो थर्मल पावर प्लांट है उससे कम कोयला खाता है ये super critical technique. Exam point of view से कहें तो इसका इंपॉर्टेंस अभी क्या है, तो प्री के दृष्टिकोण से देखा जाए तो कितना मेगावाट कहाँ लगेगा। मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर औद्योगिकरण, इंडस्ट्रियलाइजेशन से संबंधित या विकास से संबंधित अगर कोई भी ऐसे आता है तो आप इसको यूज कर सकते हैं। ये जो पॉइंट है इस पॉइंट को उस ऐसे में डाल सकते हैं कि औद्योगिकरण को सपोर्ट करने के लिए भाई औद्योगिकरण होगा, इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा तो ऊर्जा का नीड होगा कि नहीं, तो ऊर्जा का जो नीड है उसको क्या करने के लिए, सफाइज करने के लिए राज्य सरकार ने ऐसे निर्देश दिए हैं। चलिए नेक्स्ट है, तो एक बाल वैज्ञानिक है छोटे से, नाम क्या है, पीयूष। इनकी एक रिसर्च बुक है, नाम है क्या, वेलोसिटी मिस्ट्री, इसका विमोचन किया है। ठीक बात है भाई, देखते हैं ज़रा। तो 14 साल के बाल वैज्ञानिक है, क्या नाम है इनका, पीयूष जायसवाल। अब ये खगोल विज्ञान एस्ट्रोफिजिक्स जो है उस पर एक बुक लिखे हैं, रिसर्च बुक, क्या नाम है, वेलोसिटी मिस्ट्री, इसका विलोचन किए हैं। अब इनका उम्र बहुत कम है भाई, तो सबसे कम उम्र में खगोल विज्ञान के लेखक हैं, इसलिए इन्हें golden book of world record सर्टिफिकेट जो है उससे क्या किया गया है, नवाजा गया है। ये सर्टिफिकेट उनको मिला है। क्लियर है कि नहीं? ठीक है। अब मुख्यमंत्री के समक्ष golden book of world record का प्रमाण पत्र जो है वो बाल वैज्ञानिक पीयूष जायसवाल जो है उनको क्या किया गया, प्रदान किया गया। पीयूष जायसवाल कौन से डिस्ट्रिक्ट से संबंधित हैं? तो ये हैं गरियाबंद डिस्ट्रिक्ट से संबंधित। क्लियर है ये। अब ये ना यूएसए से एक मान्यता प्राप्त जर्नल है IJSER, तो तेरह साल की उम्र में वहां से उनको क्या है तो पीएचडी की उपाधि मिली है। बताओ तेरह साल की उम्र में पीएचडी हो गए। तेरह साल में हमारी यहाँ लेकिन मन आठवीं में पढ़ा थे, अब होश नहीं है कुछ चीज़ के आठवीं में ना। हमारे राज्य के मुख्यमंत्री को ने पूछबे तो नहीं जानन दादा कह दी, और इधर पीएचडी हो गया। बताओ समझ में आया? एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो क्या क्या इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले पूछ सकता है कि बाल वैज्ञानिक जो पीयूष जायसवाल है किससे संबंधित है, तो एस्ट्रोफिजिक्स, खगोल विज्ञान से। बुक का नाम पूछ सकता है वेलोसिटी मिस्ट्री। तीसरा पूछ सकता है किस जिले से संबंधित है, तो गरियाबंद। तो ये सारी चीजें हो सकती हैं। चलिए अब नेक्स्ट आ जाते हैं। तो श्री नारायण चंदेल छत्तीसगढ़ विधानसभा में नए नेता प्रतिपक्ष चुने गए। इनसे पहले कौन थे? अरे भागूंगा थे, इनसे पहले कौन थे? तो धर्मलाल कौशिक जी थे। क्लियर है। अब इनका विधानसभा क्षेत्र क्या है, कॉन्स्टिट्यूएंसी इनकी है जांजगीर चांपा। 2021 में उत्कृष्ट विधायक चुने गए थे। क्या चुने गए थे? उत्कृष्ट विधायक चुने गए थे। किसके हैं? तो बट ऑब्वियस सी बात है, प्रतिपक्ष वाले हैं, तो हमारे यहाँ कांग्रेस का गवर्नमेंट है तो कांग्रेस के तो होंगे नहीं, तो ये हैं बीजेपी के। क्लियर है। तो अभी तक के नेता प्रतिपक्षों की बात करें तो सबसे पहले कौन थे? तो सबसे पहले थे नंद कुमार साय जी। तो पहले कौन हुए? नंद कुमार साय जी। उसके बाद कौन थे? तो स्वर्गीय महेंद्र कर्मा जी, फिर रविंद्र चौबे जी थे, इनके बाद थे टीएस सिंहदेव, फिर धर्मलाल कौशिक जी, और अब कौन है? तो अब है नारायण चंदेल जी। क्लियर है। तो ये अभी तक का क्रम है। तो ये जो अभी अपॉइंटमेंट नया हुआ है तो ये सीधा सीधा प्री में पूछ सकता है, मेंस में इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये तो प्री में सीधा सीधा पूछ सकता है। तो पूरा क्रम याद रखने का जरूरत नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा पूछेगा तो पहला पूछ सकता है आपको, एक ये इंपॉर्टेंट है, और ये जस्ट इनसे पहले जो थे वो इंपॉर्टेंट है, और अभी जो है वो इंपॉर्टेंट। अरे रहानगा, ये स्लाइड जो है ना, ये मेरी उंगली जैसे ही थोड़ा सा पसीना आया उसके बाद फिर कार्यक्रम चालू हो जाता है। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट आगे देखते हैं। तो सुपर वासुकी ये एक ट्रेन है, तो हम लोग स्वतंत्रता का 75 साल पूरा होने के लिए आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, हाँ कि ना? ठीक है भाई, अब इसको रेलवे ने भी यादगार बना दिया है। कैसे? तो एक ट्रेन चलाई है, नाम क्या है इसका? सुपर वासुकी। ट्रेन का नाम क्या है? सुपर वासुकी। अब इसको चलाया कौन है? तो SECR चलाया है। इसमें कितना डब्बा था? 295। लेंथ इसकी कितनी थी? 3.5 किलोमीटर लंबी थी ये सुपर वासुकी। क्लियर है। और 15 अगस्त का दिन था, छत्तीसगढ़ में जो कोरबा है वहां से नागपुर तक का सफर जो है इसने 27,000 टन का कोयला लेकर क्या किया है? कंप्लीट किया है। क्लियर है। तो सुपर वासुकी ट्रेन जो है ये प्री पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। ट्रेन का नाम याद रखना है सुपर वासुकी। तो हम लोग वासुकी, सुपर वासुकी, एनाकोंडा ऐसा बहुत सारा ट्रेन चलाए हैं। इस बार का क्या है? सुपर वासुकी। क्या पूछेगा कौन सा रेलवे चलाया है? तो याद रखना SECR। Clear है। तो बिलासपुर मंडल, Raipur मंडल, नागपुर मंडल सब SECR में तो आता है। तो कोरबा से, कोरबा मतलब कौन सा है? बिलासपुर मंडल। Raipur आया होगा तो Raipur मंडल हो गया, नागपुर जा रहा है नागपुर मंडल, तो SECR के अंदर तो आता है सब। तो SECR के अंदर कोरबा से नागपुर गया, एक क्वेश्चन हो जाएगा। कब चला है? 15 अगस्त। बहुत पूछ देगा, क्या पूछेगा, कितना तो डब्बा था, डब्बा उब्बा उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। क्लियर है ये। तो कहाँ से कहाँ, कौन चलाया, क्या डेट था, ट्रेन का नाम क्या था, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। कॉमनवेल्थ गेम्स में जीता सिल्वर मेडल। बेसिकली छत्तीसगढ़ की 21 साल की बैडमिंटन खिलाड़ी है, नाम है क्या? आकर्षी कश्यप। बहुत इंपॉर्टेंट है। इस बार आपको पता होगा बर्मिंघम में ट्वेंटी फर्स्ट कॉमनवेल्थ गेम्स जो है क्या हुआ था, इसका आयोजन हुआ था और इसमें इन्होंने क्या किया है, सिल्वर मेडल जीता है। किस खेल से संबंधित है? तो बैडमिंटन से संबंधित है। इनके बारे में क्वेश्चन आ भी चुका है प्री में। किस जगह से संबंधित है? तो ध्यान रखना भिलाई से संबंधित है। और हमारे राज्य के जो मुख्यमंत्री है भूपेश बघेल जी, उन्होंने क्या किया है, इन्हें बहुत बहुत बधाई दी है। कोई मजाक बात नहीं यार, कॉमनवेल्थ गेम्स में जाकर क्या करना, छत्तीसगढ़ के लिए, भारत के लिए मेडल लाना, छत्तीसगढ़ तो निहित बात है उसमें, छत्तीसगढ़ के लिए तो क्या हो गया, मेडल आ ही गया। क्लियर है। तो it is very very important, आपको ध्यान में रखना है। क्या क्या पूछ सकता है आकर्षी कश्यप के बारे में, किस खेल से संबंधित हैं, किस जगह से संबंधित हैं, कौन से इवेंट में कौन सा मेडल लेकर आई हैं। मतलब इस प्रकार से चार क्वेश्चंस जो हैं इजीली प्री में इनके ऊपर बन सकता है। चलिए अब फाइनली वीडियो को एंड करते हैं कुछ क्वेश्चंस के साथ। तो छत्तीसगढ़ के वर्तमान प्रदेश भाजपा अध्यक्ष कौन है?
तो देखिए ये पढ़ाया तो नहीं हूँ बट अभी अभी चेंज हुए हैं तो दिया हूँ, एक बार मेरे को कमेंट करके बताना। अगला क्या है, तो 7 अगस्त 2022 को जो दिल्ली में नीति आयोग की बैठक हुई थी उसमें छत्तीसगढ़ की कौन सी योजना है उसकी तारीफ हुई है, ये भी अपन डिस्कस किए हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल कृष्ण कुंज जो है इसका लोकार्पण कब किया है? ठीक है, तीजक दिन किए हैं क्या, बताना मेरे को। और उसके बाद छत्तीसगढ़ का पहला स्किन बैंक जो है वो कहाँ पर स्थापित हुआ है, तो लोकेशन दिख ही रहा होगा आप लोग को। और फाइनली अंतर्राष्ट्रीय मुक्का मुक्केबाजी का जो मुकाबला था जिसका नाम था क्या, जंगल रंबल, उसका आयोजन कहाँ पर हुआ है, ऑप्शंस आपके सामने दिए हुए हैं। चलिए, तो ये जो वीडियो था ये यहीं तक था। क्वेश्चंस का आंसर ज़रूर करिए। नेक्स्ट वीडियो में इस क्वेश्चन का आंसर जो है उसको मैं दे दूंगा और उसके बाद आगे अपन चलेंगे। फिर से भाई माफ़ी मांगता हूँ, थोड़ा सा छूट गया था। नेक्स्ट टाइम से कोशिश करूंगा कि मैं बिल्कुल क्या करूं, वीडियो को कंटिन्यू रखूं। चलिए, तो आप सभी से मुलाकात होगी मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.